नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका my kisan dost YouTube channel पर। मेरा नाम है यश जाट और दोस्तों आज हमारे साथ खास मेहमान है इंद्रसिंह जी। इंद्रसिंह जी काफ़ी समय से जैविक खेती कर रहे हैं और जैविक फसलें का उत्पादन कर रहे हैं और उनको काफ़ी अच्छे तरीके से बेचते हैं और काफ़ी अच्छा मुनाफा सर कमा रहे हैं। लेकिन दोस्तों अक्सर हमने देखा है कि जो किसान भाई है जैविक खेती की ओर अग्रसर होते हैं या फिर जैविक खेती कर रहे हैं, तो सर कई बार उनको अपनी जो फसल है उसका उचित मूल्य नहीं मिल पाता है। जो रासायनिक खेती कर रहे हैं उन फसलों की तुलना में जैविक खेती की जो उत्पादन होता है उसकी रेट में काफ़ी अंतर देखा गया। तो किसान ऐसा क्या करे जिससे उनकी जो फसल है जैविक उनका अच्छा मूल्य मिल पाए?
तो वो किसान को क्या है कि पहले बाज़ार तो ढूंढना पड़ेगा और बाज़ार के लिए अभी तो सोशल मीडिया के माध्यम से अपन व्हाट्सएप पे या फेसबुक पर जो अपना जो फसल पैदा कर रहे हैं उसकी डिलेट देते रहो।
जी। जी। जी।
हमने ये किया, जीवामृत डाला, वर्मी कंपोस्ट डाला, ऐसे ऐसे करके हम कर रहे हैं तो बाज़ार मिल जाएगा। और कुछ लोगों को ये भी समझना चाहिए कि फैमिली डॉक्टर के बजाय अगर फैमिली किसान रखेगा तो काफ़ी हद तक वो बीमारियों से बचेगा, सुरक्षित रहेगा। अभी देख लो आपके शहरों में, बड़े बड़े शहरों में जो उनका खाना पीना, बहुत बड़े बड़े लोग जो रहते हैं, उनके कैंसर हुए हैं।
जी।
कैंसर क्यों हुए हैं?
जी।
तो जो शहरों में जितनी बीमारियां हैं उनके मुकाबले गांव में कम है।
जी।
जबकि शहरों में पानी की जांच होती है, खाने की जांच होती है, वो खाते हैं, फिर भी, हाँ, फिर भी उनको इतनी बीमारियाँ लगती है।
मिनरल वाटर वगैरह सारा पीते हैं। जी।
वजह है कि उनको सब्जी हरी भरी रोज़ खाते हैं। तो आज देख लो आपके हर दूसरे दिन स्प्रे होता है कीट का, फफूंदीनाशक का, तो ये कहीं ना कहीं जहर जा ही रहा है अपने पेट में।
बिल्कुल सर।
और पशुओं की बात है तो जो भूसा निकलता है उसमें चार चार पाँच पाँच स्प्रे करके न फिर वो अपन पशु को खिलाते हैं, उसको खिलाने के बाद उसका दूध में भी जहर आना ही है स्वाभाविक है।
जी।
तो ये कुछ हद तक ये बीमारियाँ होती है। तो कुछ पैसा अगर पैसे वाले लोग हैं, किसान तो घर पे कर लेगा, थोड़ा बहुत कम होगा चलेगा, अच्छा खाएगा तो वैसे बीमारी नहीं लगेगी उसको।
जी।
और जो पैसे वाले जो लोग खरीदते हैं, अगर उनको ढाई हज़ार रुपये ऑलरेडी गेहूँ उनको मिलता है खाने के लिए, तो अगर वो एक हज़ार रुपये और बढ़ा के अगर उसको जहर मुक्त अगर गेहूँ मिलेगा तो वो खाने में क्या दिक्कत है, वो लोग खाते भी हैं।
बरोबर। जी। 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 जी।
तो देखिए कुछ हद तक जो रोज़ खा रहे हैं उसमें ये रासायनिक नहीं मिला हुआ होता है तो बीमारियों से बचेगा।
जी। सर यहाँ पर एक सवाल मैं आपसे और पूछना चाहूँगा। अक्सर जैविक खेती के आड़ में कई सारे ऐसे दलाल लोग हैं जो अपने गेहूं है या फिर जो भी खाने की चीज़ें हैं उन्हें जैविक बताकर दूसरे लोगों तक पहुंचा रहे हैं।
जी।
ऐसे में जो किसान शुद्ध रूप से जैविक कर रहा है उसके उत्पाद तो नहीं बिक पाते हैं, लेकिन उन लोगों के उत्पाद बिक रहे हैं, है ना। तो ऐसे में किसान भाई किस तरीके से अपने जो उत्पादन है उसको या फिर अपना जो प्रोडक्ट है या फिर जो अपना गेहूं है उनको किस तरीके से बाज़ार या उन लोगों तक पहुंचाए?
जी। ये जो ख़रीदार होते हैं ना, उनको पूरा ध्यान रखना चाहिए कि ये बिचौलिए के चक्कर में क्यों पड़ते हैं। हर जगह किसानों को खा रहा है, उपभोक्ता है उसको तो पैसा वही देना पड़ रहा है, किसान को कम पैसा मिल रहा है, बीच में ही बिचौलिए खा रहे हैं।
जी।
तो अगर उपभोक्ता डायरेक्ट किसान से संपर्क करेगा तो दोनों के लिए फ़ायदेमंद, उसको चीज़ भी अच्छी मिलेगी। अगर बिचौलिए अगर वो किसी किसान से खरीद के नहीं दे रहा है तो उससे नहीं खरीदना चाहिए। अगर कुछ हद तक अपन किसान के संपर्क में है, किसान क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, तो किसान से लेना बेहतर होगा। और अभी ये नकली किसान नकली जैविक वाले बहुत आ गए, हमारा जैविक है हमारा जैविक है।
जी, काफ़ी बड़ा षड्यंत्र जैविक खेती में देखने को मिल रहा है, जिसमें कई सारे लोग जो जैविक नहीं कर रहे हैं फिर भी अपने उत्पाद को जैविक बताकर बेच रहे हैं, जिससे जो सामने खरीदने वाला है उसका पैसा भी व्यर्थ हो रहा है और उससे शुद्ध जैविक भी नहीं मिल पा रहा है।
बिल्कुल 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 है। हाँ वो बेच रहे हैं। हम्म। हाँ वो अधिकतर क्या है कि अब ये लेबोरेटरी टेस्ट तो नहीं हर आदमी तो नहीं करवा पाएगा, तो जो उसको मिल रहा है वही ठीक है।
जी।
तो उसको मेरा यही कहना है कि बिचौलियों के चक्कर में नहीं पड़ना चाहिए, डायरेक्ट आप किसान से संपर्क करो।
जी।
आजकल हर किसान सोशल मीडिया के माध्यम से जुड़ ही जाएगा, हर जगह ट्रांसपोर्टेशन की सिस्टम है, बैंक में उसके अकाउंट में पैसे डलवा दो आप, किसान बिल्कुल भेजेगा, कभी किसान बेईमानी नहीं करेगा कि आपने पैसा डलवा दिया।
जी।
पिछले साल मैंने बेंगलोर गेहूँ भेजे थे, और उन्होंने पैसे मेरे को एक महीने पहले डलवा दिए, फिर ग्रेडिंग करवा के ने थोड़ी हड़ताल भी हो गई थी ट्रांसपोर्टेशन वाले की, तो उसके बाद एक महीने में उनके गेहूँ गए, बाकी गए।
जी। जी। तो सर मतलब आपका कहना ये है कि किसान को जैसे फेसबुक है, व्हाट्सएप है, उसके माध्यम से सभी तरफ जानकारी देना चाहिए और उसका ज़्यादा से ज़्यादा अपने प्रोडक्ट का प्रचार करना चाहिए ताकि लोगों तक पहुंचे।
बिल्कुल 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 पहुँचे,
दोस्तों इंदर सिंह जी ने काफ़ी बढ़िया जानकारी दी है। जो किसान अपने जैविक उत्पाद तैयार कर रहे हैं, जैविक फसलें कर रहे हैं, जैविक सब्जियां तैयार कर रहे हैं, उन सभी से सर का जो मैसेज है वो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अपने खेत में जैसे खाद डालें, खेत की तैयारी करें तो वो फ़ोटो खींचे, वो भी सोशल मीडिया पर आप डालें कि भैया आज की तारीख में हमने इस खेत में तैयार किया।
बिल्कुल। ये क्या,
जो बीज आप डाल रहे हैं वो भी बताइए, उसमें कौन-कौन से आप जैविक स्प्रे कर रहे हैं वो भी बताइए, आपकी फसल कितने दिन की हुई।
हाँ वो बताते रहिए, वीडियो वीडियो फोटो, हाँ
बीच-बीच में आप पूरा ही अपडेट दे दीजिए, वीडियो डाल के अपडेट देते रहे ताकि जो कस्टमर है जैविक खरीदने वाले उनको ट्रस्ट हो सके कि हाँ ये जो किसान है पूरी तरीके से शुद्ध जैविक कर रहा है और अपने उत्पाद बेच सके।
बिल्कुल, हाँ। हाँ ये कर रहा है, बिल्कुल बिल्कुल वैसे
वहाँ पर उनके मोबाइल नंबर वगैरह भी आप देते हैं, तो यानी कि अपने प्रोडक्ट का खुद ही प्रचार आप करेंगे तो बढ़िया तरीके से आप बेच पाएंगे।
हाँ। हाँ बिल्कुल।
जी, काफ़ी महत्वपूर्ण जानकारी सर ने दी है। और दोस्तों इस तरीके से आप अपने जो उत्पाद है बढ़िया तरीके से बेच सकते हैं। निश्चित ही आज के यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर जानकारी पसंद आती है तो इसे जो जैविक खेती कर रहे हैं उन किसानों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा।